Ramona Bachmann. Ramona Bachmann एक football स्टार हैं। Ramona Bachmann का जन्म 25 दिसंबर 1990 को हुआ था। वह एक स्विस पेशेवर footballer हैं जिन्होंने football की दुनिया में अपना नाम बनाया है। वह वर्तमान में डिवीजन एक feminine club Paris Saint Germain और स्विट्जरलैंड की राष्ट्रीय टीम के लिए फॉरवर्ड के रूप में खेलती है। Bachmann की सफलता की यात्रा उल्लेखनीय है। 2007 में उमेया आईके के लिए खेलने के लिए स्वीडन जाने से पहले Bachmann का करियर स्विस क्लब माल्टर्स से शुरू हुआ। उमेया के साथ अपने समय के दौरान उन्होंने मैदान पर अपने असाधारण कौशल का प्रदर्शन करते हुए 2008 और 2009 में स्वीडिश लीग चैंपियनशिप जीती। 2010 में Bachmann ने महिला professional soccer WPS club Atlanta Beat के लिए खेलने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका का रुख किया और अपने क्षितिज का और विस्तार किया। अमेरिका में अपने कार्यकाल के बाद Bachmann 2011 में जर्मन क्लब एफसी ज्यूरिख के साथ हस्ताक्षर करके यूरोप लौट आए। उनकी प्रतिभा और समर्पण लगातार चमकता रहा, जिससे पेरिस सेंट जर्मेन का ध्यान आकर्षित हुआ, जहां वह 2017 से खेल रही हैं। पीएसजी के साथ Bachmann ने कई बार डिवीजन एक फेमिनिन चैंपियनशिप और कूप दी फ्रांस फेमिनिन जीतकर बड़ी सफलता हासिल की है। Bachmann का प्रभाव उसके क्लब करियर से कहीं आगे तक फैला हुआ है। वह स्विट्जरलैंड की राष्ट्रीय टीम की नियमित सदस्य हैं। उनके नाम पर 100 से अधिक प्रदर्शन और 50 से अधिक गोल हैं। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपने कौशल का प्रदर्शन करते हुए फीफा महिला विश्व कप और यूईएफए महिला चैंपियनशिप जैसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंटों में स्विट्जरलैंड का प्रतिनिधित्व किया है। अपनी गति, ड्रिबलिंग क्षमता और फिनिशिंग कौशल के लिए जानी जाने वाली Bachmann एक अत्यधिक कुशल और बहुमुखी फॉरवर्ड हैं। उसकी हवाई धमक और मैदान पर कहीं से भी गोल करने की क्षमता उसे एक ताकतवर खिलाड़ी बनाती है। Bachmann की सफलता और लोकप्रियता ने उन्हें दुनिया भर के महत्वाकांक्षी फुटबॉलरों के लिए एक आदर्श बना दिया है। Bachmann की प्रतिभा को कई व्यक्तिगत और टीम पुरस्कारों से मान्यता मिली है। उन्हें 2009 में यूईएफए महिला अंडर 19 चैंपियनशिप गोल्डन प्लेयर से सम्मानित किया गया था और उन्हें दो बार Swiss footballer of the year नामित किया गया था। इसके अतिरिक्त उन्होंने डिवीजन एक feminine player of the year का पुरस्कार जीता है और डिवीजन एक फेमिनिन और कूप दे फ्रांस फेमिनिन दोनों में पीएसजी की चैंपियनशिप जीत में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। स्विट्जरलैंड में एक युवा प्रतिभा से लेकर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक football स्टार तक Ramona Bachmann की यात्रा सभी के लिए प्रेरणादायक है। खेल के प्रति उनके कौशल, दृढ़ संकल्प और जुनून ने उन्हें महान ऊंचाइयों तक पहुंचाया, जिससे वह सभी समय के सबसे सफल स्विस फुटबॉलरों में से एक बन गईं। Ramona Bachmann एक ऐसा नाम है जिसे football की दुनिया में आने वाले कई सालों तक याद रखा जाएगा। Ramona Bachmann.
इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Ramona Bachmann एक football.
कृपया।